साथियों नमस्कार, मैं प्रमोद कुमार आपका स्वागत करता हूं एक और नई वीडियो में। आज मैं आपको दिखाऊंगा ganna variety 13235 का पौधा, जिसकी बुवाई हमने आलू के साथ की थी। एक ही खेत में आलू और गन्ने की फसल ली थी। तो किसान भाइयों, आलूओं को हमने खुदवा दिया है। आलू खुदने के बाद हमने अपने इस गन्ने में एक सिंचाई की है। और किसान भाइयों, आप देख पा रहे होंगे बहुत ही शानदार हमारे गन्ने में ब्यांत भी निकल के चल रहा है। हमारे इस खेत में बहुत अधिक मात्रा में खरपतवार भी उग रहे हैं। और किसान भाइयों, आप इस खेत की एक नराई गुड़ाई कराएंगे, उसके बाद इसमें एक डोज दी जाएगी, क्योंकि किसान दोस्तों हमने आलू के साथ इस गन्ने की बुवाई की थी और हमने बुवाई के बाद अलग से इसमें अभी तक कोई भी खाद नहीं दिया है। पहली बार अब इसकी नराई गुड़ाई कराने के बाद तब नालियों में पहली बार खाद दिया जाएगा। और साथियों, आपको बताना चाहूँगा, इसमें हमने Trench vidhi द्वारा गन्ने की बुवाई की थी। लाइन से लाइन की दूरी पाँच फुट रखी गई है और दो आँख के टुकड़ों से हमने अपने इस खेत में आलू के साथ गन्ने की बुवाई की थी। तो किसान साथियों, अब मैं आपको इस ganna variety का जमाव दिखाऊंगा। हमारे खेत में इस ganna variety ने कितना जमाव किया है। तो किसान भाइयों, जैसा कि आप देख पा रहे हो, हमारे खेत में बहुत ही शानदार इस ganna variety ने जमाव भी किया है। बात करें इस ganna variety में ब्यांत की, तो किसान साथियों इस ganna variety में ब्यांत भी बहुत ही शानदार निकलना शुरू हो गया है। जैसा कि साथियों आप देख पा रहे होगे, बाजी बाजी जगह तो किसान भाइयों इतना ज़बरदस्त ब्यांत निकल रहा है कि किसान भाइयों आप भी उसको देखकर ये कहोगे कि इस वैरायटी में तो बहुत ज़बरदस्त ब्यांत निकलता है, तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो किसान भाइयों, ये ganna variety हकीकत में जीरो दो सौ अड़तीस की जगह लेगी, क्योंकि किसान भाइयों इस ganna variety की लंबाई भी काफ़ी अच्छी होती है, साथ में मोटाई भी काफ़ी शानदार होती है। क्योंकि किसान भाइयों, जब हमने अपने इस खेत में गन्ना बोया था तो उसमें लंबाई भी बहुत शानदार थी गन्ने की, मोटाई भी बहुत शानदार, इस ganna variety में ब्यांत भी बहुत शानदार है। तो इससे किसान दोस्तों यही उम्मीद है कि ये ganna variety जीरो दो सौ अड़तीस की जगह आने वाले समय में पूरी प्रकार से ले पाएगी। क्योंकि किसान दोस्तों हमारे पास ganna variety 14201 भी थी, तो किसान दोस्तों उस ganna variety में बहुत पौधों में टॉप बोरर लग गया था। और किसान दोस्तों आपको बताना चाहूँगा, जिस खेत में हमने पिछले वर्ष ganna variety 14201 को बोया था, उसी के बराबर में उसी खेत में ganna variety जीरो एक सौ अट्ठारह की बुवाई की थी। और किसान दोस्तों जीरो एक सौ अट्ठारह में नाम को भी हमारे उस खेत में टॉप बोरर नहीं था, लेकिन उसी के बराबर में ganna variety 14201 में कुछ पौधों में लास्ट में कर किसान दोस्तों टॉप बोरर की बहुत शिकायत देखने को मिली, सारा का सारा अंगोला सूख गया। और दोस्तों जब हमने अपने इस खेत में ganna variety 13235 की बुवाई की थी, वो बीज हमको हमारी सोसाइटी ने ला के दिया था। तो किसान दोस्तों उसमें किसी भी प्रकार का कोई भी रोग नहीं था, नहीं तो किसान भाइयों उसमें किसी भी प्रकार का फंगस था, नहीं किसान भाइयों उसमें किसी भी प्रकार का टॉप बोरर था, बहुत स्वस्थ गन्ना था। तो साथियों इसीलिए मैं आपसे कहना चाहूँगा, आने वाले समय में ये ganna variety 13235 पूरी प्रकार से ganna variety 0238 की जगह ले पाएगी, क्योंकि किसान दोस्तों यही एक ऐसी ganna variety है जिसमें कोई भी रोग नहीं है। लेकिन दोस्तों आपको साथ में ये भी बताना चाहूँगा, अगर आप इस ganna variety की बुवाई अपने खेतों में करते हो और अधिक मात्रा में खादों का प्रयोग करते हो तो इसमें एक समस्या आपको देखने को मिल सकती है। इस ganna variety में समय से पहले हमारे गन्ने की जो आंखें होती हैं किसान भाइयों, वो फूट कर बड़ी हो जाती हैं। तो किसान दोस्तों ये ध्यान रखें, अगर आप इस ganna variety की बुवाई अपने खेत में करते हो तो अधिक मात्रा में खादों का प्रयोग नहीं करें, क्योंकि अधिकांश किसान भाई गन्ने की फसल से अधिक पैदावार लेने के चक्कर में बहुत अधिक मात्रा में खादों का प्रयोग करते हैं। अगर आपने इस ganna variety में अधिक मात्रा में खादों का प्रयोग किया तो आपके खेत में समय से पहले इस ganna variety की आंखें फूटने लग जाएंगी। इसलिए किसान दोस्तों इस ganna variety में अधिक मात्रा में खादों का प्रयोग नहीं करें, क्योंकि किसान दोस्तों अधिकांश किसान भाई थोड़ी-थोड़ी मात्रा में इस ganna variety की बुवाई अपने खेतों में इसीलिए कर रहे हैं ताकि अगले साल को गन्ना बुवाई के लिए बीज तैयार हो सके। अगर आपने अधिक मात्रा में इस ganna variety में खादों का प्रयोग किया तो आपका बीज अच्छे से तैयार नहीं हो पाएगा, क्योंकि किसान साथियों समय से पहले इस ganna variety में अधिक खाद देने से आंखें फूटने लग जाती हैं। क्योंकि किसान दोस्तों इस ganna variety में यही एक समस्या है, बाकी किसी भी प्रकार का रोग धोग इस ganna variety में नहीं आता। और साथियों आने वाले समय में हमारे इस खेत की वीडियो आपको देखने को मिलती रहेंगी। तो आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, दूसरे किसान साथियों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। जिन साथियों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है उन किसान साथियों से निवेदन है, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में घंटी के बटन को ऑल पर सेलेक्ट कर दें ताकि तब भी मैं कोई नई वीडियो डालूं तो सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।